Hello friends, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ restaurant style vegetable dum biryani की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम लोग अपने अपने घरों में अक्सर चिकन दम बिरयानी, मटन दम बिरयानी बनाते हैं। आज मैं आपके साथ जो वेजिटेबल दम बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, उसे आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए ये कितनी टेस्टी बनती है, कितना यमी बनता है। ये वेजिटेबल दम बिरयानी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनकर तैयार होगा। और सबसे बड़ी बात है कि इसे बनाना बहुत आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। Veg Dum Biryani बनाने के लिए हमें कुछ सब्जियों की ज़रूरत पड़ेगी। गाजर, मटर, गोभी, बीन्स और आलू का यूज़ किया है मैंने। आपको जो सब्ज़ी पसंद है इसमें आप डाल सकते हैं। इन सारी सब्जियों को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके एक बाउल में हमें डाल लेना है और अब इसे हमें मैरिनेट करना है। तो हाफ कप दही ऐड किया है मैंने इसमें और साथ में इसमें डाल लेना है जिंजर गार्लिक पेस्ट। और अब कुछ पाउडर मसाले डालने हैं। तो टू टेबल स्पून मैंने जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल लेना है। साथ में वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, वन टेबल स्पून देगी लाल मिर्च पाउडर, वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर, साथ में हाफ टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर डालना है। और अब इसमें वन टेबल स्पून बिरयानी मसाला ऐड करना है। आप मार्केट का कोई भी बिरयानी मसाला इसमें डाल सकते हैं। साथ में बारीक कटा हरा धनिया, पुदीने के पत्ते डाल लेना है। एक मीडियम साइज़ की प्याज को तल करके इसमें डाला है और अब इन सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इन सब सब्जियों को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है और फिर इसे मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए हमें छोड़ देना है। और अब एक कढ़ाई या पैन में दो बड़े चम्मच तेल को अच्छे से गर्म कर लेना है। इसमें कुछ खड़े गरम मसाले डालने हैं। एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, जावित्री, एक दालचीनी का टुकड़ा और चार से पाँच लौंग, साथ में एक तेज़पत्ता भी डाला था। और उसके बाद अब इसमें मैरिनेट किया हुआ ये सब्ज़ी डाल लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई करके इन सारी सब्जियों को पाँच मिनट तक अच्छे से भूनना है। आप देखेंगे कि इसमें पानी रिलीज़ होने लगेगा, क्योंकि इसमें मैंने दही ऐड किया था तो इसकी वजह से इसमें थोड़ा पानी रिलीज़ होगा। और अब इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके डाला है। टमाटर डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब इन सब्जियों को हमें एक मिनट तक ऐसे ही कुक होने देना है। उसके बाद इसमें हमें थोड़ा पानी डालना है और पानी डाल करके अब इसे ढक करके हमें पाँच से सात मिनट तक कुक करना है। सब्ज़ी को कुक होते हुए तकरीबन दस मिनट हो चुके हैं और अब मैं आपको एक बार चेक करके दिखाती हूँ। सारे सब्ज़ी अच्छे से कुक हो गए हैं, गोभी भी पक गए हैं और आलू भी अच्छे से गल गए हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। इन सब्जियों को हमें इतना ही कुक करना है, थोड़ा क्रंची रखना है क्योंकि इसे दम पे भी डालना है तो ओवर कुक नहीं करना है। और अब गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है।
और अब चावल तैयार करना है। इसके लिए एक बड़े से बर्तन में मैंने पानी ले लिया है। इसमें डाल लेना है नमक और साथ में कुछ खड़े गरम मसाले, लौंग, छोटी इलायची, दालचीनी और साथ में एक स्टार। पानी में उबाल आ गया है तो इसमें हमें डालना है चावल। चावल मैंने हाफ़ के जी लिया था और इसे आधे घंटे पहले वॉश करके भिगो दिया था। जैसे आप चिकन बिरयानी बनाने के लिए चावल बॉयल करते हैं, इसको भी सेम उसी तरह से बॉयल करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चावल में अच्छे से उबाल आ गया है। तो इस टाइम पे इसमें से हमें थोड़ा पानी निकाल लेना है, जो कि हम दम के लिए यूज़ करेंगे। और चावल को 80 परसेंट तक ही कुक करना है, एक बार आप चेक कर लें। चावल कुक हो चुका है तो इसे अब हमें स्ट्रेन कर लेना है, उसके बाद इसे हमें दम पे डालना है। अब दम पे डालने के लिए खाली बर्तन लेना है, जिसमें आपको बिरयानी दम करनी है। इसमें हमें सबसे पहले सब्जियों को डाल देना है। फ्रेंड्स, क्योंकि ये हम Veg Dum Biryani बना रहे हैं और इसे हमें दम पे डालना है तो सबसे पहले हमें सब्ज़ी को डालनी है, उसके बाद इसके ऊपर हमें चावल की लेयर डालनी है। इसीलिए मैंने पहले ही बताया था कि सब्जियों को ओवर कुक नहीं करना है। अब चावल के ऊपर हमें डाल लेना है बारीक कटा हरा धनिया, साथ में कुछ फ्रेश मिंट लीफ डाल देना है, हरी मिर्च डाल लेनी है, क्योड़ा वाटर डाल लेना है, साथ में फ़ूड एसेंस भी डाल लेना है। क्योड़ा वाटर और फ़ूड एसेंस डालने के बाद अब इसमें हमें हाफ़ कप पानी ऐड करना है, जिसे मैंने चावल को बॉयल करते टाइम निकाला था। और अब इसमें थोड़ा फूड कलर ऐड कर लेना है। इसके ऊपर से हमें डाल लेना है तली हुई प्याज और साथ में डाल लेना है देसी घी। देसी घी ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं, इससे बिरयानी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अब इसे हमें दम पे डालना है तो इसके ऊपर मैंने सिल्वर फॉयल पेपर लगाया है। इसके ऊपर ढक्कन डाल करके गैस की फ्लेम लो करके पाँच से सात मिनट तक इसे दम पे डालना है। सात से दस मिनट हो चुके थे, मैंने गैस की फ्लेम ऑफ कर दी थी और इसे दस से पंद्रह मिनट तक ऐसे ही छोड़ दिया था। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना ज़बरदस्त और इतना बेहतरीन ये Veg Dum Biryani बनकर तैयार हुआ है और इसकी खुशबू तो पूछिए ही मत। इस authentic और ज़बरदस्त Veg Dum Biryani को गर्मा गर्म सर्व कर लिया है मैंने। इसके ऊपर गार्निशिंग कर ली है तली हुई प्याज से और मैंने इसमें पनीर फ्राई करके डाला है। पनीर ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसमें डाल सकते हैं। लुक भी अच्छा आता है और खाने में भी टेस्टी लगता है, बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल देखने में लगेगा ये। फ्रेंड्स, यकीन मानिए ये Veg Dum Biryani बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। बहुत ही सिंपल, बहुत आसान सी रेसिपी है और सबसे अच्छी बात है कि इस रेसिपी को आप बच्चों के लंच बॉक्स में, हस्बैंड के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं और उन्हें ये ज़रूर पसंद आएगा। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी मुझे एक बार कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा।